हाई नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है वाफिट से आपके अपनी यूटूब चनल वेलकम आटो पर देश में लगातार कारों का क्रेज बढ़ता जा रहा है डेली नई नई कारें लॉंच हो रही है और उनिक साथ साथ कार कस्टमर्स की भी डिमांड बढ़ रही है अलग-अलग कार कस्टमर्स को अलग-अलग कार्स की डिमांड हो सकती है जहां कुछ कार कस्टमर्स को महेंगी वा लगजरी कार्स पसंद है वहीं कुछ कार कस्टमर्स को सफती कार पसंद आती है आज इस वीडियो में हम आपको पंच शोर्व होती है तीन लख पैसंगे पांच लाग तक तो चलिये दोस्तों बढ़ते हैं अपने सहस्ट के तरफ और हमारे मिट्री सोन हे डीक लेंदाई अंश्कर इसज़ान यह अफिकर इस परवत स्पोर्ट्स और एस्टा एस्टा एस्ट का टॉपेंड वैरियंट है तिलवर वाइट स्टार्डर्स बेज ब्लू रेड ग्रीन वाइट मिलाकर टोटल साथ कला स्कॉप से मिलता है आपको हैंडाई सेंट्रों में नाइस अंट्रो में 1000 CC inline four cylinder MPI petrol engine मिलता हैं इंजन 68 HP जेनरेट करता है 99 nm autor जेनरेट करता है और 20 km प्रत किलो का अवरीज पर देता है और 30 km प्रत किलो का अवरेज CNG पर देता है प्राइज एरिया वाइस थोड़ा बहुत कम या ज़ादा हो सकता है और अब हमारी इस लिस्ट में फॉर्ट नमबर पे है मारुति सुजी की एस्प्रेसो एस्प्रेसो एक फाइफ सीटर इंडियन हैच बैक कार है इसके अंदर पाँच यात्रियों के लिए सीट उपलब्ध है यह फास्ट टाइम 2019 में लाँच हुई है और यह भी अपने फास्ट जेनेशन में चल रही है मारुति सुजी की एस्प्रेसो में टोटल 4 वेरियंट्स आते हैं और शिक्स कलर्स का ऑप्षन मिलता है आपको एस्प्रेसो में जो कुछ इस प्रकास से हैं औरेंज, ब्ल्यू, वाइट, रेड, ग्रे, सिल्वर मारुति सुजी की एस्प्रेसो में 1000cc इन्लाइंट 3 स्रेंडर सुजी की K10B BS6 पेट्वल एंजन मिलता है और 90 Nm Tor generate करता है 21 km per litre का average जेता है पेट्वल पर इसमें 5-speed manual और 5-speed AGS automatic transmission का ऑप्षन मिलता है मारुति सुजी की एस्प्रेसो का price start होता है 4,10,000 रुपए से और जाता है 5,4,000 रुपए तक सेप्टे के लिए Global NCAP ने 3 स्टार दी है एडल्ट प्रोटेक्शन के लिए और 2 स्टार दी है चाइल्ट प्रोटेक्शन के लिए एस्प्रेसो को सेप्टे की मामले में एस्प्रेसो दो कदम पीछे है अपने segment की कारों में और अब हमारी इस लिष्ट में 3 नंबर पे आती है मारुति सुझ की इको मारुति सुझ की इको एक 7-seater इंडियन वैन है एको फर्स टाइम 2010 में लौंच हुँ थी और अभी एपने फर्स जनरेशन फेसलिट वेरेंट में चल रही है पेट्रोल और CNG में आती है टोटल 5 वेरेंट्स में आती है मारुति सुझ की इको जो कुछ इस प्रकार से है 5-seater standard, 5-seater AC, 7-seater standard, cargo और ambulance variant में आती है इको black, red, grey, white, silver, blue मिला कर खुल 6 colors का option मिलता है आपको युको में इसमें पेट्रोल में 1200cc, inline 4 cylinder, BS6, Suzuki G12B पेट्रोल एंजन मिलता है ये एंजन 72 horsepower जनरेट करता है, 98 nm torque जनरेट करता है और 16 km प्रकलेटर का average देता है पेट्रोल पर और CNG में 20 km यानि की 20 km प्रकलो का average मिलता है आपको CNG पर मारतु सुच की एको का price start होता है 4,10,000 रुपए से और जाता है 5,30,000 रुपए तक cargo AC variant का price 5,50,000 रुपए है और ambulance variant का price 7,05,000 रुपए है और अब हमारी इस लिस्ट में second number पे है रेनो कुईड रेनो कुईड एक 5-seater Indian hatchback का आ रहे रेनो कुईड फर्स्ट टाइम 2015 में लों चुई थी और यह अभी फर्स्ट जनरेशन फेस्लिप variant में चल रही है टोटल 4 variants में आती है रेनो कुईड जो कुछ इस प्रकार से है RXC, RXL, RXT optional और climber optional variant आते हैं blue, red, white, silver, orange और electric blue मिलाकर टोटल 6 colors का option मिलता है आपको कुईड में रेनो कुईड में आपको 2 petrol engine का option मिलता है पहला 800cc, दूसरा 1000cc का इसमें हम 1000cc वाले engine के बारे में बात कर रहे हैं इसमें आपको 1000cc inline 3-slender DOHC Nissan BR-10DE petrol engine मिलता है engine 67 horsepower generate करता है, 91 and a torque generate करता है 51 km per liter का manual में और 22 km per liter का automatic में average देता है 5 speed manual और 5 speed EGR automatic transmission का option मिलता है रेनो कुईड की price start होती है 4,25,000 रुपए से और जाती है 5,60,000 रुपए तक ये price area wise थोड़ा वद वैरी कर सकते हैं और अब हमारी इस लिस्ट में first number पे है मारतु सुच की Alto K10 Alto K10 एक 5-seater Indian hatchback car है Alto first time 2000 में launch हुई थी और ये अभी अपने third generation में चल रही है Alto K10 सिर्फ petrol में आती है total 4 variants में आती है Alto K10 मारतु सुच की Alto K10 में आपको six colors का option मिलता है जो कुछ इस प्रकार से है Sage link red, silver, grey, blue, white, gold colors का option मिलेगा मारतु सुच की Alto K10 में आपको 1000cc inline three cylinder BS6, dual jet, dual BBT, naturally aspirated K10C petrol engine मिलता है ये engine 65 force power generate करता है 89 Nm torque generate करता है और 24 km per liter का average देता है 5-speed manual और 5-speed AGS automatic transmission में 22 CNG में 32 km per liter का average देता है ये engine Alto K10 का price start होता है 3,98,000 रुपीज से और जाता है 5,65,000 रुपीज तक इस वीडियो में हम आपको एक golden tips के तोर पर एक car recommend कर रहे है जिसका नाम है Datsun Redigo Datsun Redigo एक 4-seater Indian hatchback car है Datsun Redigo फर्स टाइम 2016 में लौंच वी थी और ये अभी अपने first generation facelift variant में चल रही है Datsun Redigo सिर्क petrol में आती है Total 4 variants में आती है Datsun Redigo Blue, Red, Brown, Gray, Silver, White को मिलाकर Total 6 colors का option मिलता है आपको Datsun Redigo में Datsun Redigo में आपको 2 petrol engine का option मिलता है फहला 800cc, दूसरा है 1000cc petrol engine इस बीडियो में हम आपको 1000cc petrol engine का बारे में बताने जा रहे है इसमें 1000cc inline 3 cylinder Nissan BR10 petrol engine मिलता है engine 67 horsepower generate करता है 91 nm torque generate करता है 21 km per liter का mileage manual में 22 km per liter का mileage automatic transmission में मिलेगा Datsun Redigo का price start होता है 3,18,000 रुपीज से और जाता है 5,30,000 रुपीज तक तो दोस्तों ये थी middle class families के लिए 6 कार है जिनका price 3,000,000 रुपीज शुरू कर 5,000,000 रुपीज तक जाता है इनमें से कौन सी कार आपको पसंद आई हमें comment section में जरू बताएगा दोस्तों इसे तरह वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जड़े रहे है ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तों